अधेलो फ्रेंड जुति कृषिं मे आपका स्वागत है देखिए आज हम आपको बाली बनाना बता रहें कान की यह देखिए यह हमने बनाई है एक दैखिए अपने हिसाब से कोई भी कलर से अपने डिजाइन से अपने सोगे ज्रेस के मैचिंग से आप यह दिखिए कोई भी कितनी सुंदर-सुंदर लग रही है अब दिखिए किसी साइज का समारी जो वाली का साइज एक ही लेकिन अपने एक साफ में ल Cambly Jesus लिए ओपने साफ्टे बननना को लेकिन अदर नभा ना नहीं है इसी तरह आपने हिसाब से कोई डैन बना सकते हैं चोटा कमज़ादा बना सकते हैं यह सब हमारा यह सब यह सब जैसे चाहें सब्सक्राइब करेकी है लेकिन यह चोटा बड़ा लगते हैं चोटी लग रही है यह कितने बड़ी लग रही है आपको बड़ा बनाना है तो जादा डाल लीजिए यहां और छोटा बनाना है तो कम डाल लीजिए यह देखिए हमने एक बनाई है यह देखिए इस टाइप की हमने बनाई है चलिए यह बनाकर दिखाते हैं हम आपको इसको ह तुआ आपको multiplex के साथ में और प्र के साथ में और questa देख सकें और शेयर करें और आप अपने बाइखनेंस के साथ जरूर प्लीज शैर किजिए और सब्सक्राइब कीजिए आशे हैं हम्ने सब्सक्राइब नहीं कीया है जरूइब कर दीजिए इसके लिए हमको यह दिखि ऑण चाहिए और भगा इसे मिल जातीज है भी आप हम्स्टर करते हैं अपने हिसाफ है अ कोई बीजिए गन को कोकुरिए है मैं यहां से सानी में थोड़ा सांगा लगता है लेकिन लुए हम घुकि अलस फिछलेटा फैल ग कुछ के यह बनाने में थोड़ा वी अलगता है यहां से अभी हम एख यहां से हम चेन डालेंगे एक ही चेन डालेंगे यहां एक चेन डाली आर यह को टाइट कर लेंगे इसके बाद हम इसको सारी 25 स्लिप स्टुच हम बनाएंगे इसको थोड़ा टाइट कर लेंगे यह दागा हम साथ में लेते जाएंगे तीन चार पांच यहां से भी साथ में हम पकड़ लेंगे ताकि दागा बहार नहीं आए साथ होगे अभी हम इसके बाली के निचे से निकालेंगे और दागा लेके इसको ऐसे एक स्लिप स्टीच बनाएंगे छे और इसको साथ साथ में टाइट करते जाएंगे यह देखेंगे साथ आठ दस ग्यारा बारा देखेंगे हम पच्चीस करके बताते हैं इसको बना लिया है यह दिखेंगे इस तरह से यह इस तरह से बन जाएगा अब हम इसके अंदर में दिखिये यह इसको बाहर से पकड़ेंगे और इससां के अंदर एक एक सीशी पसीच डालेंगे ए एट है एक सुरसिच सब के इंदर आएंगे आप पच्चीस हमने बनाए हैं कि पच्चिस के पच्चिस लिप्सीज हम इसमें डालें है हाथ थोड़ आसा टाइट रखेंगे कि ज्यादा धीला होगा तो यह नीचे जाके फैल जाएगा आप अपने हिसाब से कोई भी धागा ले लीजिए और किसी भी कलर का ले लीजिए आप कॉटन का धागा लीजिए चाय से लगा लीजिए यह आपके उपर हो कि यह पहली बार थोड़ आसा मुश्कल होता है जाना क्योंकि हम लोग ने पहली बार जो यह टाइट डाले होते हैं जितने भी स्लिप स्टीच है हमने टाइट डाले हैं कि इसको भी हाथ को टाइट ही रखना है इसको भी हम चेन को जो बना रहे हैं उसको टाइट ही रखते हैं इस तरह भी हम इसमें पांच लाइन डाल लेंगे कि इस तरह हमारा यह राउंड सेकेंड राउंड भी पूरा हो गया है अब हमने कितना लंबा बनाना है उसके हिसाफ से आपको लाइन डालनी होंगे अब एक वी छोना लेंगे ए है को एक में दो नहीं जालना है नहीं तो नीचे जाकर फ्याईज़ जाएंगे है कि यहां थोड़ा सा मुश्कुल होता है तो भी यहां पर हमने उसको पकड़ के डबल बनाया होता है इसके लिए थोड़ा सजांसे यह पहले वाले में बहुत थोड़ा हाड सा लगता है यह भी हमारा थोड़ा सा इसको पल्टी करेंगे यह दिखिया हमारी दो लाइन हो गए अब इसी तरह हम तीन लाइन डालेंगे अब यह फटा फट हो जाएगा तो हमारी हो गएए एक हमने बाली के साथ में बनाए एक अभी डाला दो यह भी हम तीसरी लाइन डालना है बहुत जल्दी 10 मिनट में बाली तैयार हो जाती आपको कहीं जाना है आपके पास उस कलर का धागा है पढ़ी हैं बाली तो चली यह फटा फट बनाएए पहन लीजिए तो कि आजगर की लड़कियां तो वैसे भी आर्टिफिशल थोड़ा ज्यादा ही पसंद करती है मैचिंग वैसे भी अच्छा लगता है इसके लिए बनाने में कोई इसको टाइम नहीं लगता है बस फटा फट बना लीजिए यह भी हमारा दीसरा राउंड हो जाएगा पहला और दूसरा थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है क्योंकि पहले में रिंग हमारी जो बाली है वो गूल होती है गूल में थोड़ा लग बनाना होता है जब एक दो बारा बना लेंगे तो भी इजी लगने लग जाएगा हमारी यह द्लेय definition द्द्द बारा पांच आपको बनाते दिखाते हैं रहे हमने पांच लाइन डाले हें एक दो तीन चार पांच अब हम इसको पल्टी करेंगे और यह जो हमारी नीचे किनली हूई है किनली बनाएंगे यह यहां परर एक दो तीन तीन डालेंगे और यहां एक पहले बाले में ऐसे डाल देंगे उसके बाद देखीएगा हम फिर एक छोड़ के अगले में हम इसको वापस से डालेंगे इसको ऐसे जोड़ देंगे फिर एक, दो, तीन और इसी में हम वापस से फिर से डाल देंगे ні किस तरह हमारी कईस बनती जए फिर हम एक छोड़के उसमें डालेंगे अगले आले ओवह समय दालेंगह Union यहां पे भी हम है दो तीन द्लावन चेन बनाएंगे और यहां पर हमने दाला था वहां पर ही वाफस फिर से इसको डालेंगे फिर एक छोड़के अगले में हम फिर से एक चेन बनाएंगे, फिर से एक चेन बनाएंगे, इसको बाद फिर तीन चेन बनाएंगे, एक, डो और तीन, वापस उसे में हम वापस से सिलिप से से जॉइन करेंगे, फिर हम एक चेन छोड़के फिर उसमें एक सिलिप स्टिच लग हदective फिर एक दो और तीनुल फिर अपने मारा सब्क Rafal फिर हम एक बनाएंगे उसके बाद एक दो और तीन की आ वापत बनती जारी एक दो और तिन फिर हम इसे स्लिपसे से जॉइन करेंगे एक दू और तिन फिर वहीं हम जॉइन कर लेंगे यह दिखिए हमारी जैसे यहां बनी हुई है इसी तरह हमारी यहां भी बन लिए है कि यहां हमने जॉइन किये उसके बाद एक छोड़के फिर वापस हम जॉइन करेंगे एक दो और तीन तीन डाली उसके बाद उसी में वापस हमने जॉइन किये इस तरह हम बनाएंगे यह दिखिए हमने इसमें एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस बनाए थे इसमें वह एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो अभी हम यहां लास्ट में भी बनाके इसको जॉइन कर देंगे यहां भी हमने इस साइड भी हमारी दस हो गए हैं और उस साइड भी हमने दस बनाए इस तरह भी हम यहां पर इसको यह दिखिए हमारी बाली अभी तेयार हो फटा फट से हो गई कोई टाइम भी नहीं लगा दस मिनट में यह दोनों बालिया तेयार हो जाती है आप भी दिखिए जल्दी से बनाएए और पहनिए और कॉमेंट करके हमको बताईए कि हमारी बताई हुँ भी यह जो आप बाली है वो आपको कैसी लगी प्लीस कॉमेंट जरूर किया करें ताकि हमको भी जल्दा पता लगे कि हाँ जी आपको हमारी जो आइटम है वो कैसी लगती है हमारी कोशिश लगती है कि हम नया से नया आइटम आपको दिखाएं और आप भी बनाएं हमको भी अच्छा लगता है यह देखिए इसके लिए हम इसको अंदर पै कर देंगे क्योंकि यह पै करना बहुत जरूरी है नहीं तो बाहर से दिखेंगे क्योंकि वाली ऐसी चीजे दोनों साइड से ही देखती है इसके लिए भी हम इससे भरी क्रोश्य लेके इसको अच्छे से करना जाब सोई धागे में भी डालके इसको पै कर सकते हैं इस तरह से भी हम यहां से इसको भागे के इस तरह हमारी दोनों वालिया हमारी इसके बन गई है इस तरह से दोनों वालिया बन गई है इसमें कोई सीधा उल्टा तो होता नहीं है आप किसी भी साइड में इसको पहन लगती है आप भी बनाई है चलिए अभी आप प्लीज आशा है कि आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा नहीं किया तो प्लीज कर दीजिए और फ्रेंड जुतिक रेशी में आपका स्वागत है हमने आपको पहले बाली सब दिखाई थी कैसे बनाई जाती है इक बनागे जब हम इसका एदिक डेकोरेशन करेंगे थोड़ा सा इसको मोती लगाएंगी यह हमने बाली बनाई है अब हम इसके उपर इसके यहां से भी हम आधिक हमने चार मूर्ती हमने लिए और इसको हम यहां से यह देखिए चार मूर्ती लिए और यहां से भी हम इसके साथ में इसको ऐसे लगाते है इसको इसको इसके अंदर वापस निकालेंगे यहां से और इसको ऐसे यह देखिए फिर से चार मूर्ती लेंगे एक दो तीन और चार इस देखिए फिर से हम यहां से भी हम इसको फिर एक छोड़के दूसरे वाली जो हमने जो चेन बनाई हुई है यह चेन में हम बापस से इसको वापस से हम फिर एक वाला जो है मुति फर्स्ट वाला उसमें से निकालेंगे और इसको इसे वापस से एस तरह से बनाएगे अब फिर हम चार मुति लेंगे हमको चार-चार मुति ही लेने हैं एक दो Łukai 3 हुआ हम है कि यहां से फिर हम है यह जी एक चेन दिका दिख चोड़ी है वापस से इसे हम यहां चार मुति लेंगे और यह जो फर्स्ट वाला हमारा मुति है हम उसके अंदर से निकाल देंगे इस तरह यह हमारे हैं इस तरह जो माला इस ओरी कान के हैं वह इतनी समें सुंदु सुंदु बनते जाएंगे फर्से एक दो तेन, चार्ट, एक चेन छोड़ेंगे अगली चेन में, इस तरह से बनाएंगे, फिर जो पहला वाला जो मुर्ती है, उसके अंदर से हम वापस निकालेंगे, इस तरह से हम, इस अपने मालक, यह जो कांद के हैं, इसको बनाते जाएंगे, एक, दो, तीन, तीन, चार्ट, हमको चार-चार ही मुर्ती लेने हैं, क्योंकि पांच मां हमारा यह हो जाता है, हम चार ही लेंगे, इसको बापर से खेच लेंगे, सब में हमने, चार-चार ही लिए हैं, थोड़ा टाइटी रखना है, ताकि यह हमारा, मुत्ती जो है, वो धिले नहीं होने हैं, एक, दो, तीन, चार्ट, हम यहां से एक छोड़ा और इसमें हम एक छोड़ा और यह हम इसमें लेंगे, फिर हम फर्स्ट बाले में निकाल लेंगे, इस तरह हम अपना, देखे, हमारे जो तान के हैं, नीचे से ऐसे बनते जाएंगे, सुन्दर-सुन्दर, बहुत असान है, तीन, चार्ट, एक छोड़ेंगे और यहां किनारे में वापसे लेंगे, इस तरह से भी हम, इसको लास्ट में हम एक बार फिर से लानेंगे, यहां तक पूरा करेंगे, एक, दो, तेन, चार्ट, यहां से भी हम इसको, यहां से भी हमारा, इसको थोड़ा खीच के लेंगे, ताकि, एक, दो, तेन, चार्ट, इसमें भी हम, इस तरह यहां भी हम, जैसे यहां लास्ट में डाला था, इसी तरह, जिसमें भी हम लास्ट में डाली हम, यहां हमारी बाली तेयार होगे, इसी तरह हम, दूसरी बाली भी तेयार कर लेंगे, चलिए दोनों करके फिर दिखाते हैं, दिखे ब्रेंट्स हमने मोती लगाके यह दिखे, दोनों कम्पलीट कर लिए हैं, यह दिखे, कितना सुंदर लगता हैं, यह दिखे, आप दोनों की दोनों हमने मोती लगा लिए हैं, जैसे हमने बताये थे, वैसे ही मोती लगाए हैं, दिखे, आप भी अपने बनाएए, औ पहनिए और सुन्दर सुन्दर बन जाईए थैंक्स पूर वाचिए